आज हम लोग क्लास 11 पार्ट पांच समिश संख्याएं और दुई घाश समिकरण की प्रश्ण आवली 5.3 हल करेंगे जिसके अंदेगर देखिए पहला प्रश्ण है इसमें लिखा है निम में लिखी समिकरणों में से परतेक को हल कीजिए तो इसमें देखिए गुल 10 सवाल है एक़र करके देखते हैं तो प्रस नमबर 1 में है यक्स स्कौायर प्लस 3 बराबर सुने तो यह तो देखे इस प्रकार कर लेंगे इसको यक्स स्कौायर बराबर इसको इधर पक्षाता कर देएंगे तो माइनस 3 हो जाएगा यक्स बराबर इसका वर्ग है इसको लगाएं में तो वे वर्गमुल बनेगा माइनस 3 है ना करणी कंदर माइनस 3 हो गया अब देखें करणी कंदर माइनस 3 है इसको हम लिखेंगे प्लस माइनस इसको आप नही Chief सकते हैं I square 3 तो इस प्रकार देखे, I² का यह I बाहर और करनी 3 ऐगा, तो अथा इसके देखे क्या निकाना था? प्रतेक का हल ज्याद करना है तो देखे ये हो जाएगा i root 3 और minus i root 3 देखे ये उचका उप्तर हो जाएगा ठीना तो प्रश्च नमबर 1 हो गया अब प्रश्च नमबर 2 देखते हैं तो प्रश्च नमबर 2 में है 2x square plus x plus 1 बराबर 0 ये दोई घास अमिकरन है तो हम इसको ax square plus bx plus c बराबर 0 से तुलना करने पर इसे तुलना करेंगे तो हमको a, b, c का मान गयाद हो जाएगा तो इससे जगा a का मान क्या है 2 b का मान 1 है न या आपको कुछ नहीं तो ये 1 होता है और c का मान एक पराथ हुआ अब हम इसका मूल गयाद कर लेते हैं तो देखें सुत्र क्या होता है x बराबर minus b plus minus करनी b square minus 4 a c बटे 2 a मान रख देंगे c पर तो जगा minus 1 plus minus root under b square मतलब 1 का square minus 4 into 2 into 1 ठी न ही रहा a और ही रहा c का मान बटे 2 गुडे 2 है न एक मान 2 लिखा हुआ है अब इसको हम हल कर देते हैं minus 1 plus minus 1 minus 8 बटे ये 4 है ठीना 4 दुनी 8 हो गया था ये अब इसको हल करेंगे देखें minus 1 plus minus इसको जिसकते हैं minus 7 बटे 4 तो देखें minus 1 plus minus इसको हम लिखेंगे i square is 7 minus को लिखेंगे i square यहां लिख देंगे square लिख देंगे square और ये गुडे 7 बटे ये 4 है तो इसको इसके बाद देखें यहां लिख देते हैं तो ये हो जाएगा x बराबर minus 1 plus minus ये i और करनी 7 बटे ये 4 हो गया ठीक ना अब हम इसको अलग-अलग करके लिख लेते हैं तो देखें हल क्या जाएगा minus 1 बटे 4 plus i root 7 बटे 4 ठीक ना ये प्राफ हो जाएगा और एक हो जाएगा minus 1 बटे 4 minus i root 7 बटे ये 4 तो ये 2 मान हमको ग्यात हो जाएगे ठीक ना तो इस परकार प्रस नमबर 2 को हमने हल कर लिया अब प्रस नमबर 3 देखेंगे देखें प्रस नमबर 3 है x square plus 3 x plus 9 बराबर 0 तो इसको भी हम दुईखा समिकरण के मानक रूप से इसको तुलना करेंगे तो लिख रहें ax square plus bx plus c बराबर 0 इसे तुलना करेंगे तो क्या जगा a बराबर 1 है ना यहाँ पर कुछ नहीं है तो ये minus b plus minus करणी b square minus 4ac बटे 2a हो गया अब यहीं मान रख देंगे minus 3 plus minus करणी b square मतलब 3 का square minus 4 into a into 9 है ना ना c का मान 9 दिखा हुआ है दो गुडे 1 minus 3 plus minus करणी में 3 रख आई 9, 9, 4, 36 बटे 2 तो यह हो गया minus 3 plus minus करणी में minus 27 ठीना 36 में 9 गया तो ये 27 हो जाएगा बटे ये 2 हो गया तो इसको हम कर सकते है minus 3 plus minus देखे 27 है तो 3 गुडे 3 गुडे 3 इसमें से 3 एक बाहर आ जाता है 3 हो गया minus करणी 3 sorry 3 करणी minus 3 ठीक ना बटे ये 2 हो गया अब इसको देखे आई इसको लिख सकते हैं हम minus 3 plus minus 3 ठीना 27 का समय में आ गया होगा इसको आप लिखते हैं ये 3 गुडे 3 गुडे 3 तो इसमें एक जोड़ा बनके ये 2 3 ये बाहर आ गया है बाकी जो 3 बज गया था वो हमने लिख दिया है ठीक ना और ये हो गया देकि ये जो minus है इसको हम लिख सकते हैं i square और ये 3 लिखा हुआ है बटे ये 2 हो गया तो यक्स बराबर कितना हो गया minus 3 plus minus 3 ये i करणी 3 बटे 2 i को हम पहले लिख लेते हैं ये इसी रूप में answer दिया हुआ है आप चाहें तो इसको आप अलग-अलग भिल लिख सकते हैं आतर हल क्या क्या हो जाएगा minus 3 plus i 3 करणी 3 बटे ये 2 ठीक ना एक ये आगया minus 3 minus i 3 करणी 3 बटे ये 2 आगया ठीक ना तो ये आपका ये उत्तर हो गया ठीक ना तो प्रस्ट नमबर 3 हमने हल कर लिया चाहे आप ये लिखे चाहे ये लिखे ठीक ना plus minus को मैंने अललग करके लिख लिया है तो प्रस्ट नमबर 3 हल हो गया अब प्रस्ट नमबर 4 देखेंगे देखे प्रस नमबर 4 यह है इसमें लिखा है minus x square plus x minus 2 बराबर 0 तो हम इसको दूई घास्नमिक्रेंड के मानक रूप से तुलना करेंगे तो यह हम लिख लिया और इसे तुलना करने पर से तुलना करने पर तो हमको इसमें a कमान क्या पराप हो जाएगा यहां देखे यह है minus 1 और b कमान यहां कुछ नहीं तो यह 1 होता है और c कमान minus 2 ठेक नब अब हम मुल्क ज्याद करने का या हल्क ज्याद करते हैं उसका सुत्र लिखेंगे minus b plus minus b square minus 4ac बटे 2a मान रख देते हैं हम इसमें minus 1 plus minus root अंडर 1 का square minus 4 into minus 1 into minus 2 बटे 2 गुडे minus 1 अब देखे इसको हल करेंगा आगे minus 1 plus minus root अंडर 1 चार दुनी 8 ते होगा minus 8 होगे अठी ना 2 minus plus और 1 minus रह जाएगा बटे ये minus 2 हो गया तो इसको आप फ़ल करेंगे तो minus 1 plus minus ये बजाएगा minus 7 बटे minus 2 इस minus 7 को लिख सकते हैं हम minus 1 plus minus root अंडर i square और ये 7 बटे minus 2 है ये ठीना तिये minus 2 लिख दिया अब इसको लिखेंगे minus 1 plus minus ये i अकर्णी 7 बटे ये minus 2 हो गया ठीक ना अब हम इसको अगर अलग करें ठीना धनात्मक चिन अलग और रिनात्मक चिन अलग लिखेंगे और a plus i b की रूप में अगर हम लिखें तो देखें क्या प्राप्त हो जाएगा देखें यहां तक तो ये book में आपके इतना answer दिया हुआ है ठीना ये ही answer दिया है और अगर आगे हम आगे इसको बिस्तार करें तो देखेंगे ये प्राप्त जगा minus 1 बटे minus 2 और plus minus i करनी 7 बटे minus 2 ठीक ना ये बाब plus मिले लिया अगर इस बाद इसको minus मिलेंगे minus 1 बटे minus 2 minus i करनी 7 बटे minus 2 ठीक ना तो ये cancel जाएगा और ये minus यहां जाएगा तो जाएगा 1 बटे 2 minus i करनी 7 बटे ये 2 हो गया एक आंसर ये आया और ये आया ये कड़ गया तो 1 बटे 2 और ये minus से प्लस जाएगा तो plus i करनी 7 बटे ये 2 इस प्रकार देखें हमको ये आंसर प्राप्त होगा ठीक ना वैसे पीछे आंसर बुके ये दिया हुआ है तो इस प्रकार प्रस नमबर 4 हमने हल कर लिया अब प्रस नमबर 5 देखते हैं तो देखें प्रस नमबर 5 में है x square प्लस 3x प्लस 5 बडाबर 0 तो इसको हम लिखेंगे ax square प्लस bx प्लस c बडाबर 0 से तुलना करने पर तुलना करने पर तो देखें क्या प्राप्त होगा हमको हमको इससे a b और c का मान प्राप्त हो जाएगा a बडाबर 1 है न ये 1 होता है b बडाबर 3 और c बडाबर 5 हो गया अब हम इसका सुत्र लिख लेते हैं x बराबर माइनस b प्लस माइनस करने b square माइनस 4 a c बड़े 2 a हो गया तो रखेंगे b का मान रख लेंगे फिर यहाँ b square मतलब 3 का square माइनस 4 इंटू a 1 इंटू 5 बड़े 2 गुडे 1 हो गया तो माइनस 3 प्लस माइनस करने 3 का वर्ग 9 और 5 4 20 है न चार पंचे 20 बड़े 2 3 हो जाएगा माइनस 3 प्लस माइनस देखें इसमें क्या हो जाएगा 9 बड़े गा तो माइनस 11 आएगा बड़े यह 2 आ गया ठीक ना अब इसमें माइनस को क्या लिख सकते हैं हम लोग तो लिखेंगे यक्स बराबर्द माइनस 3 प्लस माइनस रूट अंडर आई स्क्वाइर और इले बड़े 2 ठीक ना आई स्क्वाइर का आई बाहर निकल जागा तो माइनस 3 प्लस माइनस आई करनी 11 बटे यह 2 तो यह आ गया तो देखें प्रस नमबर 5 में यह आपका उत्तर आ गया अब चाहिए इसको आप अलला भी कर सकते हैं पीछे तो यही आंसर दिया हुआ है ठीक ना तो प्रस नमबर 5 हमने हल कर लिया अब प्रस नमबर 6 देखते हैं देखें प्रस नमबर 6 दिया हुआ है एकस स्क्वाइर माइनस एकस प्लस 2 बराबर 0 तो इसको भी हम इससे एकस स्क्वाइर प्लस बराबर 0 से तुलना करने पर है ना लिक लेते हैं इसको तुलना करने पर तो देखें क्या जाएगा a बराबर 1, b बराबर minus 1 और c बराबर ये 2 ठीना इससे एको a 1 मिल गया, b minus 1 मिल गया और c 2 मिल गया, अब हम इसमें सुत्र लिख लेते हैं, minus b plus minus b square minus 4ac बटे 2a, इस पर हम मान रख देते हैं, देखें एक minus a रहा और b का भी minus minus में ही है, minus 1 plus minus root under minus 1 का i square minus 4 into a into 2, c हो गया, 2 गुड़े 1 हो गया, देखें 2 minus मिल कर ये plus हो जाएगा, 1 plus minus root under, ये 1 का 1 हो जाएगा, 4 दुनी 8, बटे 2 एक कम 2 हो गया, तो इसको आप फ़ल करेंगे, तो 1 plus minus ये हो जाएगा, minus 7, बटे 2, तो इसको आप लिए सकते हैं, 1 plus minus, इसको लिए सकते हैं, देख के i square, गुड़े 7, बटे 2, तो i square का i बाहर आ जाएगा, तो ये अपना उत्तर आ जाएगा, plus minus i, कर्णी 7, बटे 2, तो ये इस प्रकार x का मान आ गया, ठीक ना, तो इस प्रकार प्रश्च नमबर 6 भी हमने हल कर लिया, अब प्रश्च नमबर 7 देखते हैं, तो प्रश्च नमबर 7 में है, लिखा इसमें, कर्णी 2 x square, plus x, plus कर्णी 2, बराबर 0, तो इसको भी हम तुलना कर लेते हैं, लिखेंगे, a x square, plus b x, plus c, बराबर 0, से तुलना करने पर, तुलना करने पर, तो इससे हमको a कमान क्यात हो जाएगा, तो क्या हो गाएगे, root 2, और b कमान, यहां कुछ नहींते, यह 1 होता है, और c कमान, कर्णी, यह 2 हो गया, ठेक न, अब हम इसको क्या करेंगे, फुत्र लिख लेते हैं, minus b, plus minus root under, b square minus 4ac, बटे, 2a हो गया, यहां लिख देते हैं, minus b, मान रख देते हैं, अब, minus 1, plus minus root under, b square, मतलब, 1k square, minus 4, into root 2, into root 2, थी न, यह और यह c कमान है, बटे में, 2 गुडे, root 2 लिख दिया, अब देखें, minus 1, plus minus root under, यह 1, यह कर्णी, 2 कर्णी, तो 2, और 4 दुनी, 8 हो गया, बटे, 2 कर्णी, यह 2 हो गया, minus 1, plus minus, यह minus, यह 7 हो गया, बटे, 2 कर्णी, 2 हो गया, अब इस, अब minus को क्या लिख सकते हैं हम लोग, तो लिखेंगे, minus 1, plus minus, यह हो गया, i square, और गुडे, 7, बटे, 2 कर्णी, 2, तो यह हो जाएगा, minus 1, plus minus, यह i बाहरा जाएगा, कर्णी, 7, बटे, 2 कर्णी, यह 2 आगया, ठेक न, तो इस पकार हमको देखेंगे, हमने ग्याद कर लिया, अब प्रश्ण नमबर 7 हमने हल कर लिया, अब प्रश्ण नमबर 8 देखते हैं, देखें, प्रश्ण नमबर 8 है, तो इसमें हम इसमें A, B, C का मान ग्याद कर लेते हैं, तो इसके लिए हम A, X, square, plus B, X, plus C, बराबर 0 से तुल्ला करने पर, लिख लेते हैं, तुल्ल करने पर, इससे हमको A कमान ग्याद हो जाएगा, A बराबर, यह हो गया करनी 3, B बराबर, माइनस 2, करनी 2, और C बराबर, 3 करनी 3 हो गया, अब हम सुतर लिख लेते हैं, X बराबर, माइनस B, plus माइनस करनी, B, square, माइनस 4AC, बटे, 2A, मान रख लेते हैं, देखें, एक माइनस से रहा, अब B का भी माइनस माइनस में ही है, देखें, माइनस 2, माइनस, रूट 2 है, प्लस माइनस B, square, B, square मतलब, रूट 2 का, square, माइनस 4, इन्टू, रूट 3, इन्टू, 3, रूट 3, ये हो गया, बटे, 2 गुडे, रूट 3, ठीक न, तो देखें, ये 2 माइनस मिलके, प्लस जाएगा, तो घुगिया, रूट 2, प्लस, माइनस, और इसको हल करेंगे, तो ये हो जाएगा, देखें, रूट 2 का, ये 2 हो जाएगा, माइनस, ये हो गया, 4, ये觉ि रूट 2, तीन, तीन, करणी 3, 3, तो बारत याइन 36, ठीना करणी 3, करणी 3, 3 जाएगा, 3 कैनो, 9 चोग 36, बटे 2 करणी 3 हो गया, ती हो गया, रूट 2, प्लस माइनस, इसमें से, 36 में 2 घटाएगे, तो कितना हैगा, 34, ठीना, 34, 35, 36, बटे 2, रूट 3 हो गया, इस माइनस कुली सकते हम लोग, यक्स पराबर, रूट 2, प्लस माइनस, ठीना, यह जो माइनस है, इसको हम लिख लेते हैं, आई स्कॉर, 34, बटे 2, रूट 3, ठीक ना, तो यक्स कमान कितना जाएगा, रूट 2, प्लस माइनस, आई, रूट 34, बटे 2, रूट 3, तो देखें, प्रस नमबर 8 हमने हल कर लिया, अब प्रस नमबर 9 देखते हैं, ठीना, तो अब हम इससे, इसको हल कर लेते हैं, तो देखें, इसको हल करेंगे, तो यहाँ जाएगा, कड़नी 2, x स्कॉर, प्लस कड़नी 2, x, प्लस 1, बटे, यह कड़नी 2, बराबर 0, जब आप इसका तीरे गुड़ा करेंगे, तो यह चीज 0 ह जाएगा, तो यह जाएगा, रूट 2, x स्कॉर, प्लस रूट 2, x, प्लस 1, बराबर 0 हो गया, अब हम अगर, ए कमान ग्याद करें, तो रूट 2 आ गया, बी कमान आ गया, रूट 2, और C कमान आ गया, एक, अब इसमें सुत्र रख लेते हैं, माइनस b, प्लस माइनस रूट, कमान करनी 2, माइनस 4, इन्टू A, इन्टू C, बटे 2, इन्टू, है न, रूट 2 है, तो रूट 2 आ गया, इसको आप खल कर लेंगे, तो माइनस रूट 2, प्लस माइनस रूट अंडर, दो दो 4, माइनस 4 करनी, यह 2 हो गया, ठीक न, अब बटे 2 करनी 2 लिखा हुआ है, अब देखे, इसमें से हम रूट 2, रूट 2 बाहर निकाल लेंगे, ठीक न, यहाँ रूट 2 है, यहाँ भी रूट 2 निकाल लेंगे, तो देखिए, यहाँ इसको लिखते है, माइनस रूट 2, प्लस माइनस रूट अंडर, तो देखे, इसमें से क्या कॉमान निकाल ला, इसमें हम root 2 निकालेंगे बाहर यहाँ root 2 गर common ले ले तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ पर देखिए इस 4 को हम लिख सकते हैं देखिए हम पहले इसको हल कर लेते हैं 4 को लिख सकते हैं, 2 कर्णी 2 कर्णी 2 minus 4 कर्णी 2 ठीक ना, इस 4 को तो हमने इस रूप में ऐसे लिख लिया, ठिक ना, करनी 2, करनी 2 दो दुनी 4 बन जाएगा यह, बटे 2 करनी 2 आ गया, अब इसमें से, आप इसमें करनी 2 बाहा ले सकते हैं, करनी 2 बाहा निकाल सकते हैं, तो यह बचेगा 2 करनी 2, माइनस 4, यह हो गया, बटे 2 करनी, यह 2 हो गय अब देखे करणी दो, करणी दो, करणी दो, हम इसमें से common ले लेंगे तो करणी दो कट जाएगा, करणी दो common ले लिया, तो देखे यह हो क्या, minus 1, plus minus, root under, 2 root 2, minus 4, बटे, 2 root 2, तो यह चीज़ कट गई, ठीक न, अब देखे क्या बची अपने पास, minus 1, plus minus, देखे यह है, दे तीन दस्नम्लो करके आएगा, है न, root 2 का मान आएगा, तो 1.141 आएगा, तो इसमें 2 इंटू करें, लबच 3 आएगा, 3 में से अगर 4 घटाएगे, तो यह चीज़ माइनस में आ जाएगे, ठीक न, तो इसको हम लिख लेते हैं, 2 root 2, minus 4, यह पद, यह जो है, यह रिनात्मक ह है, ठीक न, बटे, यह 2, अब इसको हम प्लस करना चाहें, तो हम लिख सकते है, minus 1, plus, minus, इसमें क्या करेंगे, इसको पद बदल देंगे, minus, कॉमन ले लेंगे, तो तो इस जगा 4, minus 2, root 2 हो जाएगा, बटे, यह 2 हो गया, ठीक न, अब देखे, यह चीज़ प्लस हो जाएग जैसे, यदि 3, 2 में से 5 गया, तो minus 3 है, अगर इसके पद बदल देंगे, तो यह चीज़ प्लस में आती है, ठीक न, तो इसको पद बदल दिया, कॉमा बहा निकल गया, तो अब हम इसको लेखेंगे, minus 1, plus, minus, root, अंडर, यह i square, bracket में, 4, minus, 2, root, 2, बटे, यह 2, बस यह i square बह निकाल देंगे, तो अपना answer आजाएगा, plus, minus, i, root, under, 4, minus, 2, root, 2, बटे, यह 2, ठीक न, तो देखेंगे, इसका भी प्रस नमबर 9 को इस पकार हल कर लिया, प्रस नमबर 9 हो गया, आप प्रस नमबर 10 देखते हैं, देखेंगे, प्रस नमबर 10 यह है, तो इसको आप हल करते ह है, लिकेंगे, ax square, plus, bx, plus, a, बराबर 0 से, तुलना करने पर, इससे हमको, a कमाना जाएगा, 1, b कमाना जाएगा, 1, b कमाना जाएगा, 1, बटे, करनी, 2, और c कमाना जाएगा, 1, अब हम सूत्र लिख लेते हैं, minus, b, plus, minus, root, under, b square, minus, 4, a, c, बटे, 2, a, मान रख देंगे, इस पर, तो minus, 1, बटे, करनी, 2, है न, b कमाना है, plus, minus, root, under, 1, बटे, करनी, 2, का square, minus, 4, into, a, into, c, बटे, 2, गुडे, 1, अब इसको हल कर लेते हैं, minus, 1, बटे, करनी, 2, plus, minus, root, under, 1, बटे, ये, 2, हो जाएगा, है न, 1, बटे, 2, minus, 4, बटे, ये, 2, हो गया, अब देख, इसको हल करेंगे, तो जाएगा, minus, 1, बटे, करनी, 2, plus, minus, minus, 4, दुनी, 8, 8, में, एक, कम हुआ, ये, हो जाएगा, minus, 7, बटे, करनी, 7, बटे, 2, ये, 2, हो गया, तो इसको हम लिसकते है, minus, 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 1, plus, minus, ये, देखे, minus, 7, बटे, ये, 2, करनी, ये, 2, थी, न, इस, करनी, 2, को हम इधा, लिख ले रहे हैं, देख, इसको आप ऐसे लिसकते है, minus, 1, बटे, करनी, 2, plus, minus, करनी, minus, 7, बटे, करनी, ये, 2, बटे, ये, 2, हो गया, तो हमने इसको यहां लीचे लिख दिया अब इसको लिख देंगे माइनस एक प्लस माइनस रूट अंडर आई स्कॉायर साथ बटे टू रूट टू तो इसमें हम आई बहा निकाल लेंगे तो बचेगा कंड़नी साथ बटे टू रूट टू तो इस प्रकार हमने प्रश्ण नमबर 10 को भी हल कर लिया देखें इस प्रकार हमने प्रश्ण वली 5.3 को हल कर लिया अब प्रश्ण वली 5.4 देखेंगे